तो hello friends, welcome to easy English summary. तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का एक चैप्टर जिसका नाम है the summer of beautiful white horse by William Saroyan. तो इस चैप्टर में एक ब्यूटीफुल सा हॉर्स होता है जो कि वाइट कलर का होता है और इसमें दो बच्चे होते हैं जो कि उस वाइट हॉर्स की सवारी करते हैं और वो इस वाइट हॉर्स के साथ और क्या-क्या करते हैं वो इस चैप्टर में हम जानने वाले हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो इस कहानी में कुछ कैरेक्टर्स हैं जिनमें से एक का नाम है आराम, दूसरे का नाम है मुराद, चौथे का नाम है जॉन और दो कैरेक्टर्स और भी हैं जिनके बारे में हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो कहानी की शुरुआत होती है आराम नाम के एक लड़के से जो कि कज़न होता है मुराद का। तो आराम जो होता है वो, वो अपने घर पर सो रहा होता है। सुबह के चार बजे होते हैं और उसकी खिड़की से उसे आवाज़ सुनाई देती है जो आवाज़ मुराद की होती है, उसके कज़न की। तो वो सोचता है ये इतनी सुबह सुबह यहाँ पर क्यों आ गया। जो मुराद होता है वो थोड़ा सा दिमाग से कमज़ोर होता है, मतलब वो थोड़ा पागलों जैसा एक्ट करता है और लोग उसे उसके अंकल से कंपेयर करते हैं क्योंकि जो उसके अंकल थे वो भी थोड़े दिमाग से पैदल ही थे, मतलब वो भी अजीब अजीब सी बातें किया करते थे और मुराद भी अजीब अजीब सी बातें ही करता है। तो जो आराम है वो बाहर निकलता है अपनी बालकनी में और वो देखकर हैरान हो जाता है क्योंकि जो मुराद होता है वो एक ब्यूटीफुल सा वाइट हॉर्स लेकर वहाँ पर खड़ा हुआ होता है। वो उस हॉर्स के ऊपर बैठा हुआ होता है और जिसे देखकर जो आराम है वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और वो वहीं से पूछने लग जाता है, मुराद तुम ये कहाँ से लेकर आए? अरे तुम नीचे तो आओ, आओ तुम्हें इसकी सवारी करवाता हूँ। हाँ हाँ मैं अभी आ रहा हूँ। जो आराम और मुराद थे ये लोग अर्मेनिया से थे और ये लोग काफ़ी गरीब थे। जो इनकी फैमिली थी उनको गारो गुराली नाम से जाना जाता था, जो कि अपनी ऑनेस्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध थे। मतलब ये लोग बहुत ही ज़्यादा ईमानदार थे। ये लोग गरीब ज़रूर थे लेकिन ये लोग बहुत ईमानदार थे। कोई भी इन्हें ये नहीं बोल सकता कि इन्होंने उनके साथ कभी भी बेईमानी की हो और ये इनकी फैमिली की एक अच्छी बात थी। तो जो आराम है वो मुराद से पूछता है, तुमने इसे चोरी तो नहीं किया, सच सच बताना। जो मुराद है फिर कोई जवाब नहीं देता। "हम्म, मैंने तो सिर्फ और सिर्फ इसे हॉर्स राइडिंग के लिए लिया है, मैं तो सिर्फ इसे राइड कर रहा हूँ। मतलब तुमने इसे चोरी नहीं किया? मैं बस इसे राइड कर रहा हूँ। राइड करना मतलब कि इसे रेंट पे लिया है, वो मत मैं रेंट नहीं चुका रहा वो तो अलग बात है, लेकिन मैंने इसे चोरी तो नहीं किया।
आ, हाँ ये बात तो तुम ठीक कह रहे हो, तुम तो सिर्फ इसकी राइड कर रहे हो। अच्छा एक बात बताओ, तुम कब से इसकी राइड कर रहे हो? तुमने अभी देखा है ना, इसका मतलब अभी सुबह से ही मैं इसकी राइड कर रहा हूँ। फिर जो आराम है वो थोड़ा सा घबराता है, लेकिन वो मान जाता है कि चलो मैं चलता हूँ तुम्हारे साथ राइडिंग के लिए। फिर जो आराम है वो मुराद के पीछे बैठ जाता है उस हॉर्स पे। वो जो हॉर्स होता है वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल होता है। फिर ये लोग अपने घर से निकलते हैं जो कि वॉलनट एवेन्यू के पास होता है, जो कि ऑर्चिड्स और कंट्री रोड्स के पास होता है। वो लोग हॉर्स राइडिंग करते हैं। जो मुराद होता है वो वो चिल्ला रहा होता है और इसके बाद जो अरम है वो कहता है, तुम बिल्कुल अपने अंकल खुसरोफ की तरह पागल हो। जो खुसरोफ होते हैं वो जो उनके अंकल होते हैं खुसरोफ, वो हमेशा हर बात पे ये कहते हैं, इसमें क्या हार्म है, तुम इस पर ध्यान मत दो। मतलब कोई भी बड़ी से बड़ी बात भी हो जाती थी वो तो एक ही बात कहते थे, इसमें क्या हार्म है, तुम इस पर ध्यान मत दो। तो एक बार की बात है, जो अंकल खुसरोफ होते हैं वो बार्बर के पास अपनी दाढ़ी सेट करवा रहे होते हैं और तभी उनका बेटा अरब वहाँ पर आता है और वो कहता है कि पापा हमारे घर में आग लग गई है, चलो जल्दी। अरे इसमें क्या हार्म है, तुम चिंता मत करो। फिर जो बार्बर होता है वो कहता है, क्या बात कर रहे हैं आप, आपके घर में आग लगी है, जाइए। अरे इसमें क्या हार्म है, तुम जाओ, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो इसी कारण सब लोग अंकल खुसरोफ को पागल समझते थे। फिर जो मुराद है वो कहता है कि आराम अब तुम उतरो, मैं इस घोड़े पे अकेले राइड करूँगा। क्या तुम्हें घोड़ा चलाना आता है? अरे तुम्हें नहीं पता, हमारा इस मेरा इस घोड़े के साथ एक अलग ही बॉन्ड है। अच्छा चलो ठीक है जाओ। तो फिर इसके बाद जो मुराद होता है वो हॉर्स राइडिंग के लिए निकल जाता है और एक चक्कर काट कर पाँच मिनट में वापस वहीं पर आ जाता है। फिर अरम कहता है, मुझे भी करनी है हॉर्स राइडिंग अकेले, लेकिन तुम्हें हॉर्स राइडिंग आती है? आम, नहीं आती, लेकिन मैं सीख जाऊंगा। तो जो अरम है वो उसे हॉर्स के ऊपर बैठता है और वो उसे किक कर, करता है, लेकिन वो बिल्कुल भी भागता नहीं है हॉर्स, और वो एकदम से उछलता है और फिर वो दौड़ने लग जाता है। और जब वो उछलता है तो इस टाइम पे जो अरम है वो उसकी पीठ पर से गिर जाता है। फिर ये दोनों के दोनों उसे ढूंढने के लिए निकलते हैं। आधा घंटा ढूंढने के बाद वो उन्हें मिल जाता है। जो अरम है वो उसे कहता है, तुमने इसे कब से चुराया? आज सुबह से ही, मैंने बताया तो था तुम्हें। फिर इसके बाद वहाँ पर सुबह होने लग जाती है। मतलब मैंने बताया था ना कहानी की स्टार्टिंग में कि ये जो ये लोग जब हॉर्स राइडिंग कर रहे थे तब सुबह के चार बजे थे और अब शायद पाँच या छः बज गए होंगे। तो जो सूरज है वो उगने लग गया था। तो इन्होंने क्या किया कि वो जो हॉर्स था उसे विनयार्ड में छोड़ दिया और उन्हें उसे ड्राई अल्फ़ा भी खिलाई। फिर उसके बाद जो अरम है वो पूछता है, एक बात बताओ, मैं हॉर्स राइडिंग करना कितने टाइम में सीख जाऊंगा? तुम जब तेरह साल के हो जाओगे ना तब तुम सीख जाओगे। उसमें तो बहुत टाइम लगेगा, उसमें तो पूरा एक साल है।
क्या तुम इस घोड़े को एक साल तक अपने पास रख सकते हो? तुम क्या बात कर रहे हो, मैंने तो सिर्फ इसे राइडिंग के लिए लिया था। प्लीज़ प्लीज़ इसे रख लो ना। चलो ठीक है, मैं इसे एक साल के लिए रख लेता हूँ। फिर उसके बाद जो अरम है वो अपने घर पर आता है ब्रेकफास्ट करने के लिए। फिर वहाँ पर अंकल फिसगार्ड आते हैं और उनसे मिलने एक आदमी आता है जिनका नाम होता है जॉन बायरा। अरे मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, मेरा एक वाइट हॉर्स खो गया है। फिर अंकल कहते हैं तो इसमें क्या हार्म है, तुम चिंता मत करो। क्या बात कर रहे हैं, आपको पता है मैं वो मेरी बग्घी खींचता था, अब मेरी बग्घी ऐसे ही पड़ी हुई है। डोंट वरी, इसमें कोई हार्म नहीं है। मैं सोलह किलोमीटर से पैदल चल कर आया हूँ। डोंट वरी, इसमें कोई हार्म नहीं है। तो पता है वो जो हॉर्स था मैंने उसे सिक्सटी डॉलर्स में ख़रीदा था। डोंट वरी, इसमें कोई हार्म नहीं है। फिर उसके बाद जो अंकल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और फिर वो वहाँ से निकल जाते हैं। फिर तो फिर जो अरम होता है उसे ये बात पता चल जाती है कि ये जो हॉर्स है वो जॉन बायरो का है और जो मुराद है उसने उस हॉर्स को चुरा लिया है। तो फिर वो दौड़ता हुआ उसके घर के पास जाता है और फिर जो उस टाइम पे मुराद होता है वो एक बर्ड के साथ खेल रहा होता है। वो उस बर्ड को बार बार उड़ाता है और वो बर्ड उसके पास आ जाती है। फिर फिर वो अरम को कहता है इस बर्ड के साथ मेरी अलग ही बॉन्डिंग है, तुम्हें पता है। फिर उसके बाद जो अरम है वो कहता है तुमने पता है ये जो हॉर्स तुम्हारे पास है ये जॉन बायरो का है, वो अभी मेरे घर आए थे, उन्होंने सारी बात बताई। मतलब तुमने इस हॉर्स को चोरी किया है? नहीं नहीं, तुम्हें पता है ना हम कौन सी फैमिली से हैं, तुम्हारी फैमिली में चोरी कोई भी नहीं करता। तो ये हॉर्स तुम्हारे पास कहाँ से आया? वो तो मैंने बस बोरो किया है, मैं बस उन्हें बताना भूल गया था, मैं मैं तो ये हॉर्स वापस दे दूँगा। फिर उसके बाद जो मुराद होता है वो उस बर्ड को बार बार उड़ाता है और वो तीसरी बार में पूरी तरीके से उड़ जाती है। तो इसके बाद तीन वीक्स के बाद जो वो जॉन जॉन होता है वो एक बार इन्हें मिलता है जब ये हॉर्स के साथ खेल रहे होते हैं। तो फिर जो जॉन है वो कहता है ये हॉर्स तो बिल्कुल मेरे हॉर्स के जैसा दिखता है, लेकिन मुझे पता है आप लोग गार्गिलियन फैमिली से हैं और आप लोग कभी चोरी तो नहीं कर सकते, तो पक्की बात है कि ये जो हॉर्स है ये मेरे हॉर्स का जुड़वा है, लेकिन मुझे बड़ी याद आती है अपने हॉर्स की। फिर ये सुनने के बाद मुराद और आराम काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाते हैं, लेकिन वो फिर बोलते हैं कि हाँ हाँ ये हॉर्स बिल्कुल आपके हॉर्स की तरह हो सकता है, लेकिन ये हमारा हॉर्स है। हाँ हाँ तुम्हारा ही हॉर्स होगा, इसका नाम क्या है? इसका नाम माय हार्ट है। चलो गुड डे। हाँ हाँ गुड डे। तो मुराद और आराम इसके बाद जॉन के फार्म की तरफ जाते हैं और फिर वहाँ पर कुत्ते भौंक रहे होते हैं। जो डॉग्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा भौंक रहे होते हैं। फिर उसके बाद मुराद कहता है तुम टेंशन मत लो, मैं इन्हें संभाल लूँगा, इनके साथ मेरा अलग ही रिश्ता है। फिर ये लोग उस हॉर्स को वहाँ पर छोड़ते हैं। जो मुराद होता है वो उसके सर से सर को लगाता है और मतलब वो ऐसा लग रहा था कि वो अपना लास्ट गुड बाय उसे दे रहा है। जो हॉर्स होता है वो भी थोड़ा उदास तो लग रहा था। जो जॉन है वो उस हॉर्स को बाद में देखता है और बहुत ही खुश हो जाता है। फिर जो जॉन है वो वापस उसके घर पर आता है, मतलब वो आराम के घर पर आता है और फिर जो अंकल होते हैं उनको बताता है, देखो मेरा हॉर्स वापस मिल गया, देखा मैंने कहा था इसमें चिंता करने की कोई बात नहीं है, इसमें कोई हार्म नहीं है। फिर इसी बात के साथ इस चैप्टर का एंड हो जाता है। तो इस चैप्टर में सिर्फ इतना ही। इस तरीके की और समरी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.